व्लेजर लाइफ़ सवागत करते हैं अपने यूटूब चैनल विलेजर लाइफ़ स्टाइल में तो आज मैं आपको लेके Hawn qui पास के गाउं में ही अवस्थी था ये समसेर खां का मकवरा और ये जहां तक मेरी उमीद है मुझे जानकारी है ये सुल्वी सताबदी के आसपास इसका निर्मान किया गया था और ये जो गाउं आप देख रहे हैं ये उन्हीं के गाउं के नाम से जाना जाता है और इस गाउ जो कि साब सफाई यह देख रहे करते हैं इसके लिए कि और ये भी बहुत ही इन महनत और इमंदारी से अपने का मको कर रहा हैं और इसमें क्या कुछ कठनाई आती हैं और मैं चाहूँगा सरकार से इन्हें उचित महनताना मिले ताकि और भी अपना तनमंद से अपने इसकार को लगे लगे तो इनका कहना है कि हम संटूष्ठ हैं जो भी हमको मिलता है और इस काम में लगे हुए हैं बेहत सिद्धत से और म बेहत दार्शनिक अस्थल है लेकिन आज ये उपेक्षा की सिकार है और जो भी परियाटक हैं जो हमारे बाहर के स्क्राइबर हैं मैं उनसे आगरह उमीद करूँगा कि आप इस एतिहासिक जगा को देखे समझे और इसकी पौरानिक गरिमा मैं संस्कृती से अउगत हो तो आगे चलते हैं आपको और भी कुछ दिखाते हैं और यहां बच्चे लोग हैं कुछ क्रिकेट खेल रहे हैं क्रिकेट का अनंद लिया जा रहा है इसे गली क्रिकेट भी कह लिजिए और ये चारों तरफ से ये जो एक मैदान है आसपास इसके मैदान है लोग यहां प्लेस है आज यह उपेक्षा का सिकार है और इस देखरेक के अभाव में कुछ है इसकी इमारतों में खराब हो रही हैं इनकी जो यह आपका यह जो प्लाश्टर वगेरा है यह जो कॉंकुरीट है गिर रहा है हलाकि यह बहुत पुराना है लेकिन फिर भी इसकी मजबूती अधितिय है एक बहुत ही एतिहासिक जगा और यह जैसा कि आप देख पा रहे हों दो मजारे हैं और एक जहां तक मेरा मानना है मुझे जानकारी है यह ततकालिन जो यहां के शासक राजा हुआ करते थे किंग ओफ समसेर खान उनकी यह मजार है यह साइद उनकी पतनी उनकी मजार तो यह दोनों मजारे एक साथ ही अवस्थित है और यह विशाल का एगुमबध और लोग यहां अपनी-अपनी मानेता अपनी-अपनी सिद्धत्ते लेकर आते हैं मनेते मांगते हैं और एक तरह का यह धार्मी का स्थल भी है जो कि गंगा जहुनी तजीब को बढ़ावा देता है हिंदू-मुसलिम सब एक समान यहां पूजा आर्शना करते हैं और बेहद मांग थी कि आप अपने गाओं के आसपस का भी और भी दार्शनी कस्थल दिखाईए तो मैं सोचा कि आप लोगों को थोड़ी बहुत इसके बारे में जानकारी दे दूँ और मैं आगे चलता विडियो उसके आखिर तक बने रहिएगा और चलते हैं आगे और मैं आपको इसके मुख द्वार तक लेकर चलता हूँ और ये जो धरोहर है ये युनिसको कि स्रेनी में है युनिसको के अंदर गद इसका देखरे किया जाता है तो चलते हैं और इसके सिलापट पर क्या कुछ लिखा हुआ है और हमें इसके बारे में और आची से जानकारी मिल पाएगी इसके में द्वार जो होता है प्रेश द्वार हम वहाँ पहुंचे हैं और ये एक प्राचीन असमारक है और इसके पट पर लिखा हुआ है कुछ ये जो यूनिसको के अंतरगद आता है और मकवारा ये समसेर खांका तलाब बगल में भी आप देख पा रहोंगे तो फ्रेंड्स यही था और आगे भी मैं आपको इसी तरह का वीडियो दिखाते रहूंगा और आपको अगर ये वीडियो अगर पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक, सेर एंड सस्क्राइब करें तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में जाहिन और गर्व से कहेंगे वंदे मातरम